हिंदी में कहानी कैसे लिखें? कैसे एक ऐसी कहानी लिखें जो सिर्फ हमें मोटिवेट न करे, बल्कि हमारे दिलों को भी छू जाए। हेलो एवरीवन, सादर नमस्कार। NR Hindi Secret Diary में आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत है। जब भी एक राइटर एक कहानी या एक कविता या एक शायरी या कुछ भी लिखता है तो वो अपनी पूरी जान उसमें डाल देता है, अपने जज्बात, अपने इमोशंस। तो मैं आज आपको ऐसी कुछ टिप्स देने वाली हूँ जिससे आप एक अच्छी बेहतरीन कहानी की रचना भी कर पाएंगे, लोगों के दिलों को छू भी पाएंगे। तो लेट्स स्टार्ट। मेरी फर्स्ट टिप है go behind your imagination and pick up the good things. कहते भी है, जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, और जहाँ ना पहुँचे कवि वहाँ पहुँचे अनुभवी। उसके बाद pick up the real incidents. अपने आसपास आप देखिए क्या इंसिडेंट आप पिक कर सकते हैं आपकी सोसाइटी में, आपकी कॉलोनी में, आपके स्कूल में, आपके कॉलेज में, या आपकी पर्सनल लाइफ में, या आपके रिलेटिव्स का कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ जिससे आप इंस्पायर्ड हुए या जिससे आप लोगों को इंस्पायर कर सकते हो, या ऐसी कोई चीज़ जो लोगों को आप बताना चाहते हो कि ये गलत है, ये सही होनी चाहिए, तब उसे ऐसे उठाइए। तो like the, the incident which happen with me when I am in class 8, my friend is short and people use to make joke of her, like her classmate also make joke of her, you are too short and, and in society, in colony, and she become very depressed. मुझे ये चीज़ बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। तो I cooked a story like that कि एक बार एक 10 वर्ष की बेटी ने अपने पापा से कहा कि पापा पापा मेरे लिए ऊंची एड़ी के सैंडल ले आओ ना। पापा ने उसे बोला क्यों बेटा? तो उसने कहा पापा मुझे ऊंची एड़ी के सैंडल चाहिए तो चाहिए। उसने जिद पकड़ ली कि पापा मुझे ऊंची एड़ी के सैंडल चाहिए तो चाहिए। उसने नहीं बताया उसे क्यों चाहिए, वो उसको आगे बताएगी। You can frame like this. Add reference to a story to make it real. उसके पापा उसको लेकर एक दुकान पे गए और बोला कि भैया ऊंची एड़ी के सैंडल दिखा दो ना। तो भैया ने ऊंची एड़ी के सैंडल दिखाए जो उसकी वाइफ के साइज़ के बराबर थे। तो उसने दुकानदार से बोला कि मेरी वाइफ के लिए नहीं चाहिए, मुझे मेरी बेटी के लिए चाहिए। दुकानदार भी सक पकाया कि एक 10 वर्ष की बेटी ऊंची एड़ी के सैंडल कैसे पहनेगी। बोला भैया ऊंची एड़ी के सैंडल, तो उसने बोला यस ऊंची एड़ी के सैंडल चाहिए। दुकानदार ने बोला ठीक है। तो उसने उस ऊंची एड़ी के सैंडल दिखाए एंड, uh, उसने डॉटर ने ऊंची एड़ी के सैंडल लिए एंड पापा उसको घर लेके आए। स्टेप ऐड सम इमोशंस। तो डॉटर ने ऊंची एड़ी के सैंडल पहने, उसने अपने आप को आईने में निखारा तो उसकी हाइट थोड़ी सी बड़ी हो गई। उसने लगा कि मैं अब थोड़ी सी बड़ी दिखने लग गई हूँ, अब मुझे लोग नहीं चिढ़ाएंगे। पर तभी सैंडल जैसे पहन के घूमने लगी, वो गिर गई। फिर वो रोने लग गई। उसके पापा ने पूछा क्या हुआ बेटा? तो उसने पापा से कहा पापा पापा स्कूल में सब मुझे मोना कहकर चिढ़ाते हैं, क्या मेरी हाइट छोटी तो उसका दोष मुझे है? इस तरह से आप अपनी स्टोरी में इमोशंस ऐड कीजिए। And the final tip and the most important tip कि आप अपनी स्टोरी को कैसे कंक्लूड करोगे कि कि वो एक इम्प्रेशन क्रिएट करे लोगों के दिलों को, छू जाए लोगों के दिलों पे, वो कभी भूल भी ना पाए। तो ऐसा कंक्लूजन आपको लिखना है। पापा ने उसको समझाया, फिर वो स्कूल जाने लगी वापस, तो उसने बोला ठीक है मैं वो छोटी हूँ तो छोटी, नो प्रॉब्लम, भगवान ने जैसा मुझे बनाया वैसे ही मैं हूँ, भगवान ने जैसे बनाया बहुत अच्छा बनाया। क्या होता है, कोई इंसिडेंट हैपन होता है जिसकी वजह से उसको अवार्ड मिलता है, एंड जो the people who use to say you are, मतलब you are too short, and वो ही कल उसकी तारीफ़ कर रहे थे बिकॉज, बिकॉज उसने कुछ ऐसा काम किया था। तो आप इस टाइप से अपनी स्टोरी को कंक्लूड कर सकते हो कि बोनी ठिंगनी माठी पता नहीं क्या क्या कहकर लोग मुझे बुलाते थे, स्वांग रचाने वाले वो तुम क्यों प्रश्न चिन्ह उठाती हो, क्या गोरी हो तो सुंदर हो, क्या काली हो तो बदसूरत हो, क्या किसी के चरित्र आकलन तुम खुद ही कर जाते हो, नज़रिया बदलो, हम सब एक ही हैं, अलग अलग माटी में ढाल दिए गए हैं, पर भगवान की नज़र में आज भी एक समान है, आज भी एक समान है। अगर इस तरह से आप अपनी स्टोरी फ्रेम करोगे तो आई स्वे आप एक you will be the best creator. Thanks for this video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe, and thank you so much.